नमस्कार दोस्तों, आज की नई वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं। मेरा नाम है रविंदर और दोस्तों आज की वीडियो मैं आपको बताऊंगा कि आप अपनी Morpho E1, E2, E3 device की वैलिडिटी को कैसे चेक करोगे कि आपकी Morpho डिवाइस की वैलिडिटी बची है या ख़त्म हो चुकी है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं बता दूं आपको कि इस वीडियो को बनाने का मकसद मेरा यही है कि मेरी Morpho की ई थ्री डिवाइस जो अब नाटक कर रही है, लगता है कि अब उसको एक साल पूरा हो चुका है, वो वर्क नहीं कर रही है। तो इसके लिए दोस्तों मैंने चेक करने के लिए मैं आपको दिखाऊंगा कि अपनी खुद से अपनी Morpho E three या ई टू या ई वन जो भी आपके पास Morpho की डिवाइस है तो आप उसकी वैलिडिटी को खुद से कैसे चेक करोगे। और दोस्तों चलिए वीडियो को स्टार्ट करने से पहले यदि आप एक रिटेलर हैं और रिटेलर संबंधित वीडियो देखना पसंद करते हैं तो दोस्तों आप हमारे चैनल को फ्री में सब्सक्राइब जरूर कर लेना। और यदि आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो फटाफट वीडियो को लाइक कर दें, कमेंट करके जरूर बताना कि आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा है। तो दोस्तों इसके लिए मैं चलता हूँ गूगल क्रोम में, फिर मैं आपको स्टेप बाय स्टेप समझाऊंगा कि आपको क्या करना है।
तो दोस्तों आ चुके हैं मैं अपने मोबाइल के गूगल क्रोम में। सिंपली गाइस आपको यहाँ पर आपको सर्च करना होगा Morpho. यहाँ पर आप देख सकते हैं Morpho RDT validity check. तो दोस्तों आपको ये टाइप करना है। सिंपली मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपको नीचे की तरफ देख सकते हैं, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा चेक वैलिडिटी। तो सिंपली दोस्तों आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। फुल प्रोसेस देख के आप दोस्तों यहाँ पर बैक होना। तो सिंपली यहाँ पर आपका सीरी एंटर सीरियल नंबर। तो गाइस ये हमसे यहाँ पर हमारा सीरियल नंबर मांग रहा है। तो सिंपली हमको दोस्तों यहाँ पर अपनी जो भी हमारे पास डिवाइस है उसका सीरियल नंबर। अब दोस्तों यहाँ पर सीरियल नंबर आप कैसे पहचानोगे मैं भी आपको ये भी बता देता हूँ। आपकी डिवाइस में यानी कि जो है चौथा ऑप्शन, पहला दूसरा तीसरा चौथा एस डैश एन, ये दोस्तों ऐसे नंबर होता है, वो आपको यहाँ पर दर्ज करना है सही तरीके से। तो सिंपली दोस्तों जो मेरे पास Morpho की डिवाइस है मैं उसका यहाँ पर एस एन नंबर मैं यहाँ पर दर्ज कर देता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों आपको एस एन नंबर यहाँ पर जो है खाली आपको संख्या डालनी है वन सेवन थ्री एट। दोस्तों आपको सही तरीके से आपको इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आ जाता है आई, यहाँ पर आई है, आई के बाद दोस्तों यहाँ पर जीरो अट्ठावन। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने जीरो अट्ठावन को एंटर कर दिया है। इसके बाद जीरो तेईस, जीरो तेईस मैंने यहाँ पर एंटर कर दिया है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको ऑप्शन दिख जा रहा है सबमिट का। तो सिंपली आप सबमिट के ऑप्शन पर एक बार टेप कर देंगे। तो यहाँ पर दोस्तों थोड़ी सी सर्चिंग चलेगी, आपको थोड़ा सा इंतज़ार करना है और आपकी जो वैलिडिटी है वो नीचे की तरफ आपको दिख जाएगी। तो यहाँ पर हम रुक जाते हैं और दोस्तों यहाँ पर देखते हैं अभी वैलिडिटी नहीं दिखा रहा है, थोड़ा सा इंतज़ार कर लेते हैं, सर्च ले रहा है। तो दोस्तों यहाँ पर सर्च ले चुका है। तो नीचे की तरफ हमको आना है, स्क्रॉल करना है। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं क्या मेरे हमारी जो डिवाइस है इसका O R D E R number ये रहा, ऑर्डर नंबर, सीरियल नंबर। और दोस्तों यहाँ पर जो आप देख सकते हैं कि मैंने इसको कब, इसका जो मैंने जो पेमेंट की थी ऑनलाइन वो की थी तेरह सात दो हज़ार बीस। और गाइस यहाँ पर देख सकते हैं कि बीस सात दो बीस सात इक्कीस यहाँ पर इसकी एक साल की वारंटी मिलती है, यानी पूरे तीन सौ पैंसठ दिनों की इसकी वारंटी, यानी कि आप जब एक साल की पेमेंट करोगे तो आपको पूरे तीन सौ पैंसठ दिन की वैलिडिटी इसमें देखने को मिलेगी। तो दोस्तों यहाँ पर जो है आज, आज की जो आज जो तारीख है चौबीस तारीख हो चुकी है गाइस, और यहाँ पर मैं आपको चौबीस तारीख हो चुकी है और यहाँ पर जो है मेरी इसकी वैलिडिटी आज ही समाप्त हो चुकी है। तो गाइस यहाँ पर जो है यदि आपको गूगल में कोई दिक्कत आ रही है तो मैं इसका लिंक यानी कि डायरेक्ट जो लिंक है ये ओपन होने वाला, ये वाला लिंक दोस्तों मैं आपको ये वाला लिंक मैं आपको अपनी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहां आप लिंक पर क्लिक करोगे तो वो दोस्तों आपको डायरेक्ट गूगल क्रोम में ले जाएगी। आप डायरेक्ट यहाँ पर एंटर कर सकते हो अपना C S N number, serial number, और उसके बाद जो है Morpho डिवाइस में बैक साइड आपको एस एन नंबर मिल जाएगा, S dash N serial number होता है, उसको एंटर करेंगे और सबमिट के ऑप्शन पर टेप कर देंगे। यहाँ पर आप आसानी से अपनी डिवाइस का सीरियल नंबर देख सकते हैं। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ कि आज की वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी। यदि वीडियो पसंद आई तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ। तो दोस्तों मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।